आठ अक्टूबर को मनाया जाता है इंडियन एयरफोर्स डे, जिस दिन पर इंडियन एयरफोर्स की ग्लोरी को सामने रखते हुए एक Trailer आया है Kangana ranaut स्टारर Tejas, जिसमें उनका नाम खुद Tejas गिल होगा। And I know and I understand कि हम में से कितने ही लोगों को Valentine's Day, Mother's Day, Friendship Day के अलावा ज्यादा पता होगा। Thanks to Tejas teaser, जहां लिखा आया था कि trailer releasing on Air Force Day, and उसके बाद कितने ही लोगों ने एयरफोर्स डे कब है वो गूगल करना स्टार्ट कर दिया, इंक्लूडिंग मी। नहीं, मुझे भी नहीं पता था एक्चुअली। और अब Trailer आ चुका है, कैसा है आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। देखो, इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में ज्यादातर फीमेल लीड वाली एक्शन फिल्म्स नहीं आती, या आती भी है तो उसे भाव नहीं दिया जाता। एंड I personally felt के Kangana ranaut एक ऐसी एक्ट्रेस है जो एक्शन को बहुत अच्छे से निभा पाती है। धाकड़ मूवी में उनका एक्शन कमाल का था, ये मानना तो पड़ेगा, पर स्टोरी के चलते वो फिल्म बुरी तरह पिट गई थी। अब आ रही है Tejas मूवी, जो एक इंडियन एयरफोर्स पायलट पर बेस्ड होगी। एंड मुझे ये एक्स्ट्रा बताने की शायद ही जरूरत पड़ेगी कि ये फिल्म पेट्रियोटिक होगी। Trailer की बात करें तो it's actually looked promising, and क्योंकि ये उन्हीं लोगों ने बनाई है जिन्होंने URI the surgical strike film बनाई थी, तो पता नहीं क्यों पर भरोसा हो जाता है कि फिल्म में देशभक्ति के साथ साथ अच्छा खासा एज ऑफ द सीट वाला एक्शन भी देखने को मिलेगा। अभी तो बस Trailer आया है जिसमें कुछ एक एरियल शॉट्स हमें देखने को मिल रहे हैं एंड ये पता चल रहा है कि स्टोरी के कनेक्शन में पाकिस्तान को भी इन्वॉल्व किया जाएगा। एक मिशन होगा जिसमें पाकिस्तान में घुसना जरूरी रहेगा। तो जब भी ये भारत पाकिस्तान वाला एंगल फिल्मों में डाला जाता है, चाहे वो गदर जैसी फिक्शनल स्टोरी क्यों ना हो, थिएटर में ऑडियंस आते हैं। वैसे Trailer में डायलॉग्स काफी अच्छे हैं, लाइक भारत को छेड़ोगे तो छोड़ेंगे नहीं, और लास्ट में when in doubt think about the nation first. मतलब वॉर में जब तुम्हारे सामने दो सिचुएशंस आए, या तो जान बचाना है या देश को, तो विदाउट डाउट देश को पहले चुनना चाहिए। तो अगर ऐसे डायलॉग्स पूरे फिल्म में रहे तो मूवी देखने में मजा भी उतना ही आता है। एंड Trailer देखने के बाद तो लग रहा है कि इसकी ओपनिंग ठीक ठाक रहेगी। बाकी तो reviews and word of mouth पर इस फिल्म का फ्यूचर डिपेंड करता है। अभी बस Trailer से ज्यादा जज नहीं करते, फिल्म आने के बाद ज्यादा समझ में आएगा कि मूवी में ऑडियंस को होल्ड करने का पोटेंशियल कितना है, क्योंकि मार्केट में Tejas के बाद एरियल एक्शन पर डिपेंड और भी दो मूवीज आने वाली है, ऋतिक रोशन की फाइटर एंड अक्षय कुमार की Sky Force. And as a movie lover मैं तो तीनों के लिए एक्साइटेड हूं। फिल्म को यूए रेटिंग्स मिली है तो फैमिली फ्रेंडली मूवी तो है, लेकिन 12 साल तक के बच्चों के साथ पेरेंटल गाइडेंस होना जरूरी है। बाकी अगर आपने Trailer देखा है तो comment में जरूर बताना कि आपको कैसा लगा Trailer. मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।